नीती आयोग ठीक है वो कई चीजों को कई दृष्टी से देखता है हम लोग बिहार को अपने दृष्टी से देखते हैं नीती आयोग के रिपोर्ट को हम लोग सही नहीं मानते हैं विपक्ष जो है वो सवाल पूछ रहा है सत्तापश के लोगों से तो आप सत्तापश के तरफ से जवाब भी आया बिहार के डिप्ट्टी सीम तारकिसोर परसाद और बिहार के भावन निर्वान मंतरी असोक चौधरी ने जवाब दिया है बिपक्ष के सवालों का आखिर निती आयोग की रिपोर्ट में क्यूं ऐसा आ रहा है स्वास सेवाओं को लेकर कि एक लाग की अवादी पर महज छेवेड बिहार में मौजूद है सबसे पहले बिहार की डिप्टी सीम तारकिसोर परसाद कहते हैं कि निती आयोग का अपना नजरिया है बिहार सरकार का अपना नजरिया है हमने लगातार काम कर रहे हैं स्वास सेवाओं में इजाफा कैसे हो इसको हम सब देख रहे हैं वहीं असोग चौधरी कहते हैं कि नीती आयोग की रिपोर्ट सही नहीं है एक तरह से नीती आयोग की रिपोर्ट को असोग चौधरी खारिस करते हुए नजर आ रहे हैं आगे आप वीडियो में देखिए नीती आयोग की रिपोर्ट के बाद बिहार के डिप्टी सियम तरकिस और बिहार के भवनिर्वान मंत्री असोक चौधरी क्या कुछ कह रहे हैं अरे नीति आयोग का अपना मानक है हम लोग जो बिहार के लोगों के साथ आत्मिरवर बिहार के साथ निश्चे दो में जो वायदे किये हैं और उसके लिए बिगत 15 वरसों में हम सबों जें हम सबों न आधारभूत सन अचनाय खड़ी की है और उसके कारण बिहार के लोगों से जो वायदे किये हैं उस पर हम सब काम कर रहे हैं नीति आयोग ठीक है वो कई चीजों को कई दृष्टी से देखता है हम लोग बिहार को अपने दृष्टी से देखते हैं कि बिहार के लोगों की कि चाहएं हैं उन सारे चीजों को मानिय भारत क्राइव प्रणान मंत्री to और बिहार के लोगों की किया कांगशा उन सारे चीजों को मानिये भारत के स्वस्वी प्रधानमंतरी जी के मार्ग दर्सन में और बिहार के सम्मानिये मुखमंतरी सिरी निकीश कुमार जी के नेतुरित में पूरी मुस्तेहदीश या पूरे संकल के साथ काम कर रहे हैं सेस उन चीजों को जब देखेंगे तो फिर आप से मारी बात होगी नीती आयोग के रिपोर्ट को हम लोग सही नहीं मानते हैं हम लोगों ने 15 वर्सों में स्वास छित्र में बहुत काम किया है और प्रदेश की जनता जिस तरह से सभी जिलों में अस्पतालों का निर्मान, A.N.M. सेंटर का निर्मान, नर्सिंग स्कूल का निर्मान और जिस तरह से कोरोना में हम लोगों ने इतने विकट परिस्तिती में सबसे घनत वाला राज लाने के बावजूद प्रदेश की जनता जिस तरह से सभी जिलों में अस्पतालों का निर्मान, A.N.M. सेंटर का निर्मान, नर्सिंग स्कूल का निर्मान और जिस तरह से कोरोना में हम लोगों ने इतने विकट परिस्तिती में सबसे घनत वाला राज लाने के बावजूद बिहार ने जिस तरह से काम किया ये पुरा देश देखा है